नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? ये KURDS कौन है? KURDS एथनिसिटी के बारे में यहाँ पे बात होगी। KURDS की अगर हम लोग बात करें तो ये किसी एक कंट्री में नहीं है, बहुत सारी कंट्रीज में फैले हुए हैं। आपको यहाँ पे इस मैप में नजर आ रहा है, Turkey में भी है, Syria में भी है, Iraq में भी है, ईरान में भी है, आर्मेनिया में भी है। खासकर KURDS का जो रोल रहा है वो इस बात को देख के दो चीज़ों की वजह से KURDS बहुत ज़्यादा रोल में रहे हैं। एक तो ये इन कंट्रीज़ के अंदर अपने लिए थोड़ी ऑटोनॉमी मांगते हैं, अपने अलग इलाके मांगते हैं, अपने कल्चर्स के लिए अलग रिकॉग्निशन मांगते हैं। दूसरी बात, कहीं ना कहीं इस्लामिक स्टेट ने जिन इलाकों पे कब्जा करके रखा था, और आपको पता है Syria और Iraq का एक बहुत बड़ा इलाका था जिसके ऊपर इस्लामिक स्टेट ने कब्जा कर लिया था, जिसको आप आईसिस बोलते थे, Islamic State of Iraq and Syria. तो बेसिकली उन इलाकों को इस्लामिक स्टेट के कंट्रोल से छुड़ाने में भी इन KURDS का एक बहुत मेजर रोल रहा है। और KURDS की पॉलिटिक्स अभी कैसे चल रही है मैं आपको बता दूं, Turkey, Syria और Iraq में जो केंद्र शासित सरकारें हैं ना, वो कहीं ना कहीं KURDS को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती हैं। तो ये पूरी की पूरी KURDS की जो आइडेंटिटी है उसके रिस्पेक्ट में हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये आपको वेस्ट एशिया की History को समझने के लिए। अभी रिसेंटली ये न्यूज़ में क्यों है तो भाई एक टर्किश एयर स्ट्राइक हुई है नॉर्दर्न Iraq में। असल में कुछ दिन पहले Turkey के जो प्रेसिडेंट है रेसिप तैयब अर्दोगन, इन्होंने Iraq को ये वार्न किया था कि भाई आपके यहाँ पे एक रिफ्यूजी कैंप है और वो रिफ्यूजी कैंप कुर्डिश मिलिटेंट से भरा हुआ है। अब ऑब्वियस सी बात है, ये जो कुर्डिश मिलिटेंट्स हैं इनको Turkey पसंद नहीं करता। Turkey की और कुर्डिश लोगों की बिल्कुल नहीं बनती। इनफैक्ट Turkey की टोटल आबादी के 15 से 20% जो लोग हैं वो KURDS हैं। और ऐसा नहीं है कि Turkey में किसी एक पर्टिकुलर इलाके में KURDS हैं, पूरे Turkey में KURDS फैले हुए हैं। जो Turkey का जो सबसे इंपॉर्टेंट कल्चरल सेंटर माना जाता है इस्तानबुल, इस्तानबुल में भी बहुत सारे KURDS रहते हैं। तो कुल मिला के ये जो KURDS हैं, आप देखो तो ये बहुत अलग-अलग एथनिसिटी, बहुत अलग-अलग रिलीजन के भी हैं। एथनिसिटी एक है इनकी, रिलीजन बहुत अलग-अलग है, लेकिन ज़्यादातर सुन्नी मुस्लिम ही हैं। बट फिर भी इनको ना Turkey में पसंद किया जाता है, ना Syria में पसंद किया जाता है, ना ही इनको Iraq में पसंद किया जाता है। तो एक पार्टी है जिसका नाम है KURDISTAN वर्कर्स पार्टी। इस KURDISTAN वर्कर्स पार्टी को एक टेररिस्ट पार्टी डिक्लेयर किया गया है Turkey के अंदर। और Turkey इस KURDISTAN वर्कर्स पार्टी के जो भी मेंबर्स हैं उनके ऊपर लगातार अटैक करता रहता है। तो आप देखोगे Iraq के 30 किलोमीटर अंदर यहाँ पे एयर स्ट्राइक की है Turkey की आर्म्ड फोर्सेस ने, किसके अगेंस्ट? कुर्डिश मिलिटेंट्स के अगेंस्ट करी है यहाँ पे। एर्डोगन साहब ने बोला है कि जो मखमौर नाम का कैंप है, which is somewhere around 180 kilometre south of Turkish border, यहाँ पे पिछले दो डेकेड से बहुत सारे टर्किश रिफ्यूजीज जा रहे हैं। और ये जो टर्किश रिफ्यूजीज है ना, ये KURDS है। और ऑब्वियस सी बात है KURDS से Turkey की अच्छी बनती नहीं है, तो Turkey बोल रहा है कि ये मिलिटेंट्स हैं और ये Turkey के खिलाफ अटैक कर सकते हैं, इसलिए हमको इनको एलिमिनेट करना पड़ेगा, टैकल करना पड़ेगा। और इसलिए इस प्रकार के जो अटैक है वो यहाँ पे Turkey अक्सर कर करता रहता है।
अब हम लोग बात करते हैं थोड़ी बहुत KURDS के बारे में, बट इस टॉपिक को आगे समझने से पहले वीडियो पे लाइक बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने इस वीडियो को शेयर नहीं किया, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया, कर दीजिए। ज्वाइन बटन दबा के आप हेल्प कर सकते हैं। मेरे चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर देख सकते हैं, अलग अलग टॉपिक्स में मैंने वीडियो बना रखी है। अगर आप डेली बेसिस पे करंट अफेयर्स पढ़ना चाहते हैं तो मैं हिंदू एडिटोरियल और डेली न्यूज़ एनालिसिस तो अपलोड करता ही हूँ। साथ साथ मेरी वेबसाइट है Harshit Dwivedi डॉट कॉम, वहाँ पे डेली के बेसिस पे करंट अफेयर्स की न्यूज़ भी अपलोड होती है, वो भी जाके देख सकते हैं। साथ साथ इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे आप अपने मैसेजेस भेज सकते हैं, अच्छा लगा तो मैं उनके ऊपर वीडियो बनाऊंगा अगर वो सबके लिए इंपॉर्टेंट हुई तो। अच्छा, एक और बात मैं बोलना चाहूँगा कि देखिए बहुत सारे लोग इंस्टाग्राम पे रिपीटेड क्वेरीज भेज रहे हैं। मैं आपसे बोलूँगा कि आप मेरे प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे मैंने यूपीएससी प्रिपरेशन टिप्स नाम की प्लेलिस्ट बना रखी है, उसमें बहुत सारे डाउट्स यूपीएससी प्रिपरेशन से रिलेटेड मैं पहले ही डिस्कस कर चुका हूँ। अभी वही डाउट पे अगर आप दोबारा क्वेरी भेजोगे तो मैं दोबारा वीडियो नहीं बना सकता, इसलिए मैं कहूँगा कि आप क्वेरी भेजने से पहले मेरे पहले की वीडियोस को रेफर कर लीजिए, रिपीटेड क्वेरीज पे मैं वीडियो नहीं बना सकता, ठीक है। तो इसीलिए रिपीटेड क्वेरीज में बहुत सारी वीडियोस पे मैं वीडियो नहीं बना रहा हूँ। आप लोग बहुत सारे लोग रिमाइंडर भेज रहे हो मेल से, इंस्टाग्राम से, मैं देख रहा हूँ, बट पॉसिबल नहीं चूंकि मैं उस टॉपिक पे, उस क्वेरी पे पहले भी वीडियो बना चुका हूँ। तो आप पहले यूपीएससी प्रिपरेशन टिप्स वाली प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिए कि मैंने कौन-कौन से क्वेरीज क्लियर कर दी हैं, कौन-कौन से टॉपिक से वीडियो बना दी हैं, और अगर वहाँ पे आपका टॉपिक इंक्लूड नहीं हुआ है तो ही आप भेजो, तो ही मैं अलग से डिस्कस करूंगा, नहीं तो रिपीटेड वीडियो का कोई मतलब नहीं है। Telegram Group भी ज्वाइन कर लीजिए लेक्चर की PDF के लिए। इस लेक्चर की PDF आपको Telegram Group में मिल जाएगी, मेरे लेक्चर्स के नोटिफिकेशन Telegram Group में मिल जाएंगे, जो भी आर्टिकल्स मैं अपनी वेबसाइट पर अपडेट करता हूँ वो भी आपको Telegram Group में मिल जाएंगे। तो अब KURDS के बारे में बात करते हैं। इंडिजीनियस पीपल है कहाँ के? मेसोपोटामियन प्लेन्स के, टिग्रिस, यूफ्रेटस, इराक और उसके आसपास का जो इलाका है वहां पे बहुत लंबे समय से KURDS यहाँ पे रह रहे हैं। हाईलैंड्स में रहते हैं, कहीं ना कहीं माउंटेन्स में बहुत सारे KURDS रहते हैं, ठीक है। तो चाहे साउथ ईस्टर्न Turkey हो, चाहे नॉर्थ ईस्टर्न Syria हो, चाहे नॉर्दर्न Iraq हो, चाहे नॉर्थ वेस्टर्न ईरान हो, चाहे साउथ वेस्टर्न आर्मेनिया हो, यहाँ पे कहीं ना कहीं आपके KURDS पाए जाते हैं। अगर आप नक्शा देखोगे तो ये दिख रहा है साउथ ईस्टर्न Turkey, फिर आप देख सकते हो नॉर्थ वेस्टर्न ईरान, फिर नॉर्दर्न Iraq या फिर नॉर्थ ईस्टर्न Syria, यहाँ पे कहीं ना कहीं फैले हुए हैं, और आर्मेनिया में साउथ वेस्टर्न आर्मेनिया में आपके पाए जाते हैं ये कुर्द कम्युनिटी के लोग। आप ये कह सकते हो कि एक डिस्टिंक्टिव कम्युनिटी है। इसमें आप कह सकते हो कि रेस, कल्चर और लैंग्वेज काफी हद तक यूनिफॉर्म है। KURDS की जो भाषा है उसकी बहुत अलग-अलग डायलेक्ट्स हैं। एक अलग डायलेक्ट बोली जाएगी Syria में, आर्मेनिया में अलग होगी, भाषा एक ही है बट डायलेक्ट्स अलग-अलग हैं। रेस कल्चर इनका सेम है, काफी हद तक इनके रहने खान पान का तरीका सब कुछ सेम है। कोई स्टैंडर्ड डायलेक्ट नहीं है, डायलेक्ट में आपको चेंजेस मिल जाएंगे। अलग-अलग धर्म के लोग भी कभी-कभी इन KURDS में पाए जाते हैं, लेकिन ज्यादातर सुन्नी मुस्लिम्स हैं KURDS के अंदर। फिर आप देखोगे कि एक्सक्लेव्स पाए जाते हैं KURDS के सेंट्रल एनातोलिया, खोरासन और कॉकेसस में। अगर आप देखोगे तो कुर्डिश डायस्पोरा की कम्युनिटी वेस्टर्न Turkey है, पर्टिकुलरली इस्तानबुल में भी पाई जाती है और वेस्टर्न यूरोप जर्मनी में भी पाई जाती है। टोटल जो कुर्दिश आबादी है पूरी दुनिया में आप कह सकते हो 30 से 45 मिलियन, यानी 3 करोड़ से 4.5 करोड़ KURDS पूरी दुनिया में रहते हैं। अब बात करते हैं Brief History की। जब वर्ल्ड वॉर वन खत्म हुआ और ओटोमन एम्पायर हारा तो ओटोमन एम्पायर के बहुत सारे टुकड़े हो गए।
लेकिन उसके बाद पता है आपको कि एक लीडर उभर के आए Turkey में जिसका नाम था मुस्तफ़ा केमल आतातुर्क, और उनकी लीडरशिप के अंदर Turkey ने अपना प्रेजेंट जो इलाका है वो अपने पास लिया। अभी बहुत सारे रेबेलियंस हो रहे थे इस इलाके में, Turkey के आसपास के इलाकों में भी रेबेलियंस हो रहे थे, और उन रेबेलियंस के हिसाब से नई नई कंट्रीज बन रही थी। ये जो नई कंट्री बनी ना, इसमें एक डिमांड इग्नोर हो गई और वो डिमांड थी कुर्डिश स्टेट की डिमांड। कुर्डिश स्टेट की डिमांड पूरी नहीं हो पाई। पहले क्या हुआ, 1920 में ट्रीटी ऑफ सेवरस के थ्रू ये प्रॉमिस किया गया इन KURDS को कि आपके लिए एक अलग कंट्री बनाई जाएगी। लेकिन बाद में जब मॉडर्न Turkey बना, जब Turkey के अंदर का नेशनल मूवमेंट सक्सेसफुल हो गया और मॉडर्न पावर्स को लगा, इंग्लैंड वगैरह को लगा कि भाई Turkey को एक अलग देश बनाना पड़ेगा, तो ट्रीटी ऑफ लॉजाने में Turkey बना दिया गया कि लेकिन KURDS अलग अलग कंट्रीज में माइनॉरिटी स्टेटस की तरह रह गए। तो पहले आई ट्रीटी ऑफ सेवरेस 1920, जिसमें यह बोला गया कि KURDS को अपना इलाका दिया जाएगा। एक्चुअली में ये जो ब्रिटेन जैसी कॉलोनियल पावर थी, इनका क्या हिसाब था? इनका हिसाब ये था कि हर जगह पे बंदर बाट करना है, जीत लेंगे और जीतने के बाद जो जो भी छोटी छोटी पार्टीज आ रही हैं, हाँ तुमको भी देंगे, तुमको भी देंगे, तुमको भी देंगे, इसराइल के ज्यूज को कहा तुमको भी देंगे, सबको बोला कि तुमको सब कुछ देंगे। लेकिन जब लोगों ने अपना हक छीनना शुरू किया, जैसे कि Turkey के लोगों ने मुस्तफ़ा केमल आतातुर्क के अंदर लड़ाई करके अपना इलाका जब छीन लिया, तो जब छीन लिया तो इंग्लैंड के पास ज्यादा कुछ बचा नहीं, तो फिर KURDS को भूल गए ये लोग। और फिर ये जो KURDS थे ये अलग अलग कंट्रीज में माइनॉरिटी की तरह रह गए। तो Turkey में भी बहुत सारे KURDS हैं, ईरान में भी हैं, Syria में भी हैं, Iraq में भी हैं। अगर ज्यूज की तरह इनको अपना एक इलाका मिल जाता है इसराइल, तो शायद ये अपनी छोटी सी कंट्री बना लेते, लेकिन इनकी कोई कंट्री नहीं बन पाई। इनकी थोड़ी थोड़ी आबादी अलग अलग कंट्रीज में बढ़ गई। अब जहां पे भी इनकी आबादी अलग अलग कंट्रीज में बटी थी, वहां पे ये इंडिपेंडेंस की डिमांड करने लग गए। लेकिन ऑब्वियस सी बात है, एक देश अपने अंदर से कभी इंडिपेंडेंस की दिमाग डिमांड को बर्दाश्त नहीं करेगा। अभी इंडिया के अंदर भी कल की डेट में कोई एक तबका बोलने लगे कि नहीं भाई हम देश से अलग हो जाएंगे, तो क्या भारत सरकार सुनेगी? ऑब्वियस सी बात है, आर, आर्मी एयरफोर्स डिप्लॉय कर दी जाएगी, रिबेलियन को दबा दिया जाएगा। यही हुआ यहाँ पे। जब Turkey के अंदर, जब Syria के अंदर, जब Iraq के अंदर इन KURDS ने यह बोला कि हमें हमारा इंडिपेंडेंट इलाका दो, हमें हमारी कंट्री दो, तो बहुत सारे जेनोसाइड शुरू हो गए। इन्होंने पहले रेबेलियन किया, फिर जेनोसाइड। जेनोसाइड कौन करेंगे? तो रूलर्स करेंगे। उन्होंने बोला बंद कराओ, इनका मुंह चुप कराओ, इनको मारो। बहुत सारे कुर्डिश को यहाँ पे मारा गया है। अगर आप देखोगे तो Iraq और Syria, इन दो जगहों पे बहुत सारे ऐसे ऑटोनोमस रीजन्स हैं जहां पे KURDS का कब्जा है। वो इसलिए हो गया क्योंकि Iraq और Syria का जो इलाका है वो काफी डिस्टर्ब रहा है। Syria में तो सिविल वॉर चल रहा है, आपको पता ही है, आज का चल रहा है, 2011 से चल रहा है ये सिविल वॉर। और इस सिविल वॉर के चलते बहुत सारे इलाके Iraq, Syria के अंदर और बहुत हद तक Iraq के अंदर इस्लामिक स्टेट के कब्जे में आ गए। तो इस्लामिक स्टेट को बाहर खदेड़ा और KURDS ने उस इलाकों पे कब्जा कर लिया। तो कहीं ना कहीं Iraq और Syria में बहुत से ऐसे इलाके हैं जहां पे कहीं ना कहीं KURDS के पास ऑटोनॉमस रीजन है। Turkey एक ऐसी कंट्री है जहां पे KURDS के पास कोई ऑटोनॉमस रीजन नहीं है। हालांकि मैं आपको बता दूं कि Turkey में एक बहुत बड़ी आबादी है KURDS की, ये भी याद रखिएगा।
ठीक है, तो कुर्दिश मूवमेंट हर जगह पे कल्चरल राइट्स, ऑटोनॉमी और इंडिपेंडेंस की डिमांड करते हैं, मिलना भी चाहिए बट कहीं ना कहीं मिल नहीं पाएगा। ओके, अब बात करते हैं कि KURDS ने आईसिस को हटाने में क्या रोल किया। आप देखोगे 2015 में आईसिस बहुत तेजी से Syria में फैल रहा था। जब Syria में आईसिस फैल रहा था तो कुर्दिश एथनिसिटी और अरब सोल्जर्स ने मिलके एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया जिसका नाम था सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्सेस। इस सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्सेस को सपोर्ट था यूएस आर्मी का, ब्रिटिश आर्मी का, फ्रेंच आर्मी का। और इस सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्सेस के अंदर एक टुकड़ी थी जिसको कुर्दिश कंटिंजेंट बोलते थे। ये जो कुर्दिश कंटिंजेंट था इसको पीपल्स प्रोटेक्शन ग्रुप बोलते थे, वाईपीजी। ये वाईपीजी पीपल्स प्रोटेक्शन यूनिट ये कुर्द से बनी हुई थी और ये कहीं ना कहीं सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्सेस को अच्छी खासी ताकत प्रोवाइड करती थी। और सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्सेस ने मिलकर लड़ाई करी और आप देखोगे कि यूएस लेड कोलिशन को इनका सपोर्ट भी मिला। तो जिन जिन इलाकों में इस्लामिक स्टेट के लोग घुस के बैठे थे वहां पे हवा में फाइटर जेट से यूएस, फ्रांस जैसी कंट्रीज मदद करती थी, बम गिराती थी आईएस के इलाके के ऊपर। और ग्राउंड लेवल पे सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्सेस लड़ रही थी और सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्सेस के साथ लड़ रहे थे KURDS. इनका ऑब्जेक्टिव क्या था कि इस्लामिक स्टेट को इनके इलाकों से निकालो। ये इस्लामिक स्टेट ने दसों हजार स्क्वायर किलोमीटर ऑफ टेरिटरी पे कब्जा कर लिया था। इन टेरिटरीज के ऊपर से इस्लामिक स्टेट को हटाया गया और फिर वहां पे कहीं पे आप कह सकते हो एसडीएफ के जवानों ने और कहीं पे कुर्द जो कि ये वाईपीजी पार्टी थी उसके जवानों ने अपना डेरा डाल लिया। ये जो आईसिस कैलिफेट था, ये जो आईसिस के हेड ने डिक्लेयर कर दिया कि मैं खलीफा हूं, ये तो एलिमिनेट हो गया और जिन जगहों से इनको हटाया गया वहां पे कुछ हद तक KURDS लोगों ने और अरब्स ने अपना कब्जा कर लिया। तो इसके चलते Syria में और Iraq में बहुत सी जगहों पे ऐसे ऑटोनॉमस रीजन्स निकल पाए जहां पे कुर्द का एडमिनिस्ट्रेशन सेटल हुआ। लेकिन कहीं ना कहीं अभी भी जिहादिस्ट स्लीपर सेल एक्टिव थे। भले ही इस्लामिक स्टेट यहाँ पे हट गया हो, पर जिहाद स्लीपर सेल क्या होता है? स्लीपर सेल एक ऐसी आप कह सकते हो ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स हैं जिनको ऊपर से इंस्ट्रक्शंस आएगा तभी वो एक्टिव होंगे, नहीं वो तो नॉन एक्टिव रहेंगे। एक मूवी है बॉलीवुड में हॉलीडे करके, उस हॉलीडे में स्लीपर सेल्स आपको दिखाए गए हैं। बहरहाल इंडिया की मूवी में तो कुछ ज़्यादा ही स्पेशल दिखाते हैं, रियलिटी में ऐसा होता नहीं है। तो कुल मिला के यहाँ पे सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्सेस के साथ वाईपीजी भी थी। अब हुआ यह कि जब बहुत हद तक इस्लामिक स्टेट को हरा दिया गया, इस्लामिक स्टेट को हराने के बाद यहाँ पलटी मारेंगे यूएस और Turkey के आर्म्ड फोर्सेस। देखिए यूएस और Turkey पहले तो कहीं ना कहीं ये सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्सेस का साथ दे रहे थे और इस सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्सेस में एक ग्रुप था वाईपीजी, लेकिन वाईपीजी कुर्द से बना हुआ है और KURDS को Turkey पसंद करता नहीं। अब यहाँ पे Turkey अनाउंस करेगा अक्टूबर 2019 में कि भाई Syria के अंदर एक 32 किलोमीटर का 20 मील का हम एक डीप सेफ जोन बनाएंगे, यहाँ पे वाईपीजी फाइटर्स अलाउ नहीं होंगे और यहाँ पे 2 मिलियन सीरियन रिफ्यूजीज को रखा जाएगा। अब वाईपीजी फाइटर्स नाराज हो गए। वाईपीजी वालों ने बोला कि तुम्हारी बाउंड्री पर इस्लामिक स्टेट के साथ लड़के तो हमने हटाया है इसको, और ये जो इलाका है जो कि हमने तुम्हारे लिए खाली करवाया है, अपने लिए खाली करवाया, तुम इसी इलाके से हमको हटा दोगे। तो अब यहाँ पे गुस्सा आने लगी वाईपीजी फाइटर्स को, KURDS को। देखिए इंटरनेशनल रिलेशंस ऐसे लगता है, पहले Turkey थोड़ा बहुत वाईपीजी के साथ था, क्यों? चूंकि इस्लामिक स्टेट को हराना था, इस्लामिक स्टेट से Turkey को भी खतरा था। एक बार इस्लामिक स्टेट खत्म हो गया तो Turkey ने अपने रंग दिखाया, बोला कि नहीं भाई KURDS को सपोर्ट नहीं दे पाएंगे, वाईपीजी फाइटर्स को इस इलाके से हटाओ, यहाँ पे सीरियन रिफ्यूजीज को भेजेंगे। अब अगर आप नक्शा देखो, इस नक्शे से आपको नजर आएगा Syria से बहुत सारे लोग निकल के डायरेक्ट Turkey के अंदर जा रहे थे जब इस्लामिक स्टेट का बवाल चल रहा था Syria के अंदर। इसके चलते हो ये रहा था कि Turkey में बहुत सारे सीरियन रिफ्यूजीज पहुंच गए थे। अभी उन सीरियन रिफ्यूजीज को वापस Syria में भेजना था, तो एक 20 किलोमीटर, 20 माइल, 32 किलोमीटर अंदर तक का एक सेफ जोन बनाने की यहाँ पे बात की Turkey ने, और बोला कि इस सेफ जोन में कोई वाईपीजी फाइटर्स नहीं और सीरियन इमिग्रेंट्स को हम यहाँ पे भेज देंगे, सीरियन रिफ्यूजीज को यहाँ पे भेज देंगे। अब syriandemocraticforces ने बोला कि देखिए बड़ी मुश्किल से हमने इस्लामिक स्टेट को यहाँ पे हराया है, अगर इस प्रकार की एक्टिविटीज लोगे इस पर्टिकुलर इलाके में जो KURDS डोमिनेंट है इनको आप नाराज करोगे तो Insurgency और बढ़ेगी। syriandemocraticforces ने बोला कि यूएस ने हमारी पीठ में छुरा भोंक दिया है Turkey का साथ देके। ये जो Turkey IS के हराने के बाद वाईपीजी के एकदम से अगेंस्ट हो गया ना, KURDS के एकदम से अगेंस्ट हो गया ना, ये चल नहीं पाएगा। और यहाँ पे एसडीएफ दौड़ता हुआ गया एसडीएफ सीरियन गवर्नमेंट के पास, सीरियन आर्मी के साथ एक डील स्ट्राइक किया। अब सोचिए यहाँ पे कितने प्लेयर्स हैं, अरब एथनिसिटी अलग, कुर्ड एथनिसिटी अलग, एक Syria की सरकार, यूएस Turkey अपना अलग दिमाग लगा रहे हैं, फ्रांस अलग दिमाग लगा रहा है, यूके अलग दिमाग लगा रहा है, उधर से रसिया अलग दिमाग लगा रहा है, कोई बशर अल असाद Syria के प्रेसिडेंट को सपोर्ट कर रहा है, कोई सपोर्ट नहीं कर रहा है। तो मॉस्को बोल रहा है कि हम असाद के साथ हैं, यूएस बोल रहा है कि हम असाद के अगेंस्ट हैं। फिर Syria के अंदर बहुत सारे और अलग-अलग आर्म्ड मिलिटेंट ग्रुप्स उभर के आ रहे हैं। पर ये तो केवल Syria के प्रॉब्लम है, आप बगल में Iraq में चले जाओ तो वहां पर अलग बवाल निकल के आ रहा। तो इस सब चीजों के बीच में गुथ गया ये कुर्द का मुद्दा, ठीक है ना। KURDS को बहुत सारी फोर्सेज ने अपने मतलब के लिए इस्तेमाल किया। यूएस Turkey जैसों ने सोचा कि इनकी ताकत का इस्तेमाल करके पहले इस्लामिक स्टेट हटाओ, इनको तो हम कभी भी साइड हटा देंगे, लेकिन इतनी जल्दी से आप साइड तो हटा नहीं पाओगे। Turkey हमेशा से KURDS को एक थ्रेट की तरह देखता है। अगर आप Turkey की आबादी देखोगे तो Turkey की आबादी का 15 से 20% क्या है, कुर्ड है। हमेशा से टर्किश अथॉरिटीज ने हार्श ट्रीटमेंट किया है KURDS के साथ। 1920s और 1930s ने KURDS ने कहीं ना कहीं Turkey के अंदर अपराइजिंग की और उसके बाद उस अपराइजिंग को ब्रूटली दबाया गया। टर्किश कुर्डिश नेम्स अलाउड नहीं है, टर्किश कस्टम्स अलाउड नहीं है, टर्किश लैंग्वेज को वहां पर रिस्ट्रिक्ट करके रखा गया है और कुर्डिश नाम का शब्द ही इस्तेमाल अलाउड नहीं Turkey के अंदर। Turkey के अंदर इन लोगों को बोला जाता है mountainturks। और इसी के अगेंस्ट 1978 में हुआ यह कि अब्दुल्ला ओसलन ने KURDISTANworkersparty बनाई। KURDISTANworkersparty का एम था कि Turkey के अंदर एक इंडिपेंडेंट स्टेट बनाएंगे जो कि KURDS का होगा। क्या कभी भी Turkey को यह बात समझ में आएगी?
आप एक कंट्री के अंदर एक अलग इंडिपेंडेंट स्टेट बनाने की बात करो एथनिसिटी के आधार पे, तो इसको तो भाई कहीं ना कहीं देशद्रोह बोला और Turkey की आर्म फोर्सेज इनके ऊपर कूद पड़ी। चालीस हजार लोगों को यहाँ पे मार दिया गया, हजारों की तादाद में लोग डिस्प्लेस होने लगे, Syria में भागने लगे। बहुत सारे Turkey से जो KURDS हैं वो Syria भाग जाते हैं, क्योंकि Turkey के अंदर उनके साथ अत्याचार होता है, ऐसा बोला जाता है। फिर ये जो पीकेके पार्टी बनी थी, KURDISTAN वर्कर्स पार्टी, इसके जितने भी एक्सटेंशंस थे उसको Turkey के अंदर बैन कर दिया गया। Turkey ने बोला कि यार ये लोग यहाँ पे मिलिटेंसी करते हैं, आर्म स्ट्रगल करते हैं, इनको बाहर खदेड़ो, इनको मारो। तो भाई कहीं ना कहीं Turkey KURDS को पसंद नहीं करता। Syria की बात कर लेते हैं, Syria के अंदर KURDS का क्या हाल है। तो Syria की आबादी का सात से दस प्रतिशत हिस्सा है KURDS, तो एक अच्छा खासा हिस्सा है। आप देखोगे 2011 में जब बशर अल असद के अगेंस्ट अपराइजिंग शुरू हुई, उस समय पे जो KURDS थे Syria में वो दमास्कस, एलेप्पो, कोबाने, अफरीन, कमिशली, इस प्रकार की सिटीज के आसपास के इलाकों में ये KURDS रहते थे। कंटीजस इलाके नहीं थे, अलग-अलग इलाकों में थोड़ी-थोड़ी आबादी थी KURDS की। ऐसा नहीं था कि कोई एक बहुत बड़ा सा इलाका है और उसमें सिर्फ KURDS ही रह रहे हैं, समझ गए। अब Syria में भी KURDS के खिलाफ अत्याचार किया गया है। तीन लाख KURDS को Syria के अंदर सिटीजनशिप ही नहीं गई, की गई, उनकी लैंड को जबरदस्ती अरब्स के द्वारा छीन लिया गया। Syria की गवर्नमेंट में KURDS को नौकरी नहीं मिलती, जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स है वो हमेशा KURDS के अगेंस्ट बात करें, इस प्रकार की चीजें Syria के अंदर भी बिल्कुल होती थी। आप देखोगे 2011 में बशर अल असद के अगेंस्ट अपराइजिंग शुरू हो गई। जब वहां पे अपराइजिंग शुरू हो गई तो अब हर जगह से रेबल्स आ गए। रेबल्स कौन थे? जो कि Syria के प्रेसिडेंट असद के अगेंस्ट थे। अभी Syria की आर्मी इन रेबल्स को दबाने में लग गई तो कुर्डिश लोगों को यहाँ पे मौका मिल गया और कुर्डिश लोगों ने बहुत सारे इलाकों को यहाँ पे कब्जा लिया। 2014 जनवरी में कुर्दिश पार्टी, जिसमें कि democratic union party, PYD party, वो एक डोमिनेंट पार्टी थी, इसने ऑटोनॉमस एडमिनिस्ट्रेशंस बना लिए अफरीन, कोबाने और जजीरा नाम के कैंटन्स में, छोटे शहरों में। 2016 मार्च 2016 में इन KURDS ने बोला कि हम एक फेडरल सिस्टम बना रहे हैं। अब फेडरल सिस्टम कहां पे बना रहे हैं? तो जो इलाके इन्होंने इस्लामिक स्टेट से कब्जाए थे वहां पे हम एक फेडरल सिस्टम बना रहे हैं। जब कुर्ड ने वो उन इलाकों में जहां पे उनका ऑटोनॉमस एडमिनिस्ट्रेशन चल रहा था वहां पे फेडरल सिस्टम बनाने की बात की और बोला कि भाई हम यहाँ पे राज करेंगे, तो सीरियन गवर्नमेंट नाराज हो गई, Turkey नाराज हो गया, यूएस नाराज हो गया। यूएस इसलिए नाराज हो गया क्योंकि Turkey कुर्ड से नफरत करता था। Turkey को लगा कि अगर Syria के अंदर ये कुर्ड सक्सेसफुल हो गए तो कल को हमारे देश में घुसेंगे। अभी इसके चलते यहाँ पे इन KURDS की तरफ से एक स्टेटमेंट आया कि हम Syria के अंदर से अलग देश नहीं बना रहे हैं, लेकिन Syria के अंदर हमको हमारी ऑटोनॉमी चाहिए, हमें हमारी भाषा बोलने का हक चाहिए, अपने कस्टम्स फॉलो करने का हक चाहिए। असद ने बोला कि Syria के अंदर किसी को भी इंडिपेंडेंट एंटिटीज या फेडरलिज्म की मांग करने का हक नहीं है। असद के खिलाफ वैसे ही इतना अपोजिशन चल रहा है और वो यहाँ पे साफ-साफ डिक्लेयर कर रहे हैं कि तुम्हें कोई हक नहीं है अपने लिए यहाँ पे आजादी मांगने का, इंडिपेंडेंस मांगने का, ऑटोनॉमी मांगने का। तो यहाँ पे भी एक कोड वाला जो इशू है वो चालू है।
जहां जहां पे कुर्डिश मेन पॉलिटिकल पार्टीज और मिलिटेंट्स हैं वो अपना कब्जा जमा पाए, वहां वहां कब्जा जमा रहे हैं। ये बात तो देखिए सही है कि Syria और Iraq में बहुत बड़ा इलाका है जहां पे KURDS ने अपना कब्जा कर लिया। Turkey एक ऐसी जगह है जहां वो नहीं कर पाए। फिर अब बात करते हैं Iraq की KURDS की। Iraq की पॉपुलेशन का 15 से 20 प्रतिशत है KURDS, और आप देखोगे कि Syria और अगर आप Turkey से कंपेयर करो तो सबसे ज्यादा अगर देखो तो कहीं ना कहीं Iraq में KURDS फिर भी ठीक है। Iraq के KURDS को फिर भी थोड़ी बहुत यहाँ पे राइट्स वगैरह मिले हुए हैं, बट इनकी ब्रूटली सप्रेस भी किया गया इनको। 1946 में मुस्तफ़ा बरजानी, इन्होंने बनाई कुर्दिश डेमोक्रेटिक पार्टी, ये भी एक कुर्द थे। इन्होंने बोला कि भाई Iraq में ये पॉलिटिकल पार्टी KURDS की ऑटोनॉमी के लिए लड़ेगी। लेकिन 1961 में इन्होंने एक आर्म्ड स्ट्रगल शुरू किया। अभी आर्म्ड स्ट्रगल में सरकार को प्रॉब्लम होने लगेगी। 1970s में आप देखोगे कि सरकार ने कुर्द मेजॉरिटी वाले इलाकों में अरब्स को सेटल करना शुरू कर दिया। एक इलाका था किरकुक नाम का, किरकुक में बहुत सारा तेल पाया जाता, बड़ा अमीर इलाका, यहाँ बहुत सारे KURDS रहते थे। इनके बीच में जबरदस्ती अरब्स को यहाँ पे सेटल करने लगे। जिस प्रकार से इसराइल ज्यूज को लेकर घुस जाता है ना पैलेस्टीनियंस के इलाके में और वहां पे सेटल करने लगता है जबरदस्ती, कुछ इस प्रकार का यहाँ पे काम Iraq करने लगा अरब्स का इस्तेमाल करके, किसके अगेंस्ट? KURDS के अगेंस्ट। मैं आपको बता दूं कि दोनों ही मुस्लिम्स हैं, बट यहाँ पे एथनिसिटी अलग है और उस एथनिसिटी के चलते यहाँ पे लड़ाई हो रही थी। फिर आप देखोगे 1980s में जब Iraq ईरान वॉर चल रहा था, उस समय भी इस KURDS के अगेंस्ट बहुत अत्याचार हुआ, चूंकि उस समय पे Iraq को लीड कौन कर रहा था? सद्दाम हुसैन। सद्दाम हुसैन की लड़ाई हो रही ईरान से और ईरान सपोर्ट करता है कुर्दिश कॉज को। तो सद्दाम हुसैन को लगा कि ये जो ईरान है इसको सपोर्ट करते हैं कुर्द, तो कुर्द को मारो, और बहुत सारे कुर्द को मारा गया। एक केमिकल अटैक हुआ कुर्द के अगेंस्ट हलाबजा नाम के शहर में। फाइनली आप देखोगे कि 1991 के गल्फ वॉर में जब Iraq डिफीट हो जाएगा तो ये जो बरजानी का सन था ना, बरजानी कौन है? यहाँ पे मैंने आपको बताया मुस्तफ़ा बरजानी ने 1946 में KURDISTAN डेमोक्रेटिक पार्टी बनाई थी ईरान में। इसका जो सन है मसूद, और ये मसूद आप देख सकते हो कि कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट बनेगा कुर्डिश पॉलिटिक्स में। फिर Jalal Talabani, Jalal Talabani patriotic union of KURDISTAN का लीडर था। तो अब यहाँ पे दो पार्टीज आपको बनती हुई नजर आ रही हैं, एक पार्टी है KURDISTAN डेमोक्रेटिक पार्टी, एक पार्टी है पैट्रियोटिक यूनियन ऑफ KURDISTAN. ऐसा नहीं कि कुर्द कॉज को किसी एक पॉलिटिकल पार्टी ने यहाँ पे रिप्रेजेंट किया है। Iraq के अंदर ये दो अलग अलग पॉलिटिकल पार्टी कुर्द कॉज को प्रमोट करती नजर आ रही है। ये दो पॉलिटिकल पार्टी अपने बीच में भी लड़ रही थी। एक समय आया था जिस समय पे केडीपी और पीयूके, KURDISTAN डेमोक्रेटिक पार्टी और ये जो पैट्रियोटिक यूनियन ऑफ KURDISTAN है, ये आपस में ही लड़ रहे थे। लेकिन आप देखोगे कि यूएस लेड जो 2003 में इन्वेजन हुआ, उसके बाद जो सरकार बनी Iraq में इनकी, उसको बोला गया KURDISTAN रीजनल गवर्नमेंट। तो आप देखोगे दोहुक, इरबिल और सुलेमानिया, ये जो प्रोविंसेस है Iraq में, यहाँ पे KURDISTAN रीजनल गवर्नमेंट बनी और इन गवर्नमेंट में केडीपी और पीयूके मिलके काम कर रहे थे। तो जो मसूद बरजानी था वो इस रीजन का प्रेसिडेंट बना और जलाल तलाबानी वो Iraq का पहला non Arab head of state बना। तो मतलब ये कहीं ना कहीं Iraq में इन KURDS को थोड़ा बहुत सक्सेस भी मिला है।
अब ये जो इलाके थे जहाँ पे कुर्ड मेजॉरिटी थी, सितंबर 2017 में यहाँ पे एक रेफरेंडम कराया गया और यहाँ पे रहने वाले कुर्ड से पूछा गया कि तुम इराक का हिस्सा बन के रहना चाहते हो या अपना अलग देश बनाना चाहते हो। लगभग 33 लाख लोगों ने यहाँ पे वोट किया और 90 परसेंट से ज्यादा लोगों ने बोला कि हम सेकीड करना चाहते हैं, हम इराक के अंदर अपना एक अलग देश बनाना चाहते हैं। आप समझिए, आप इराक के अंदर जब रेफरेंडम हुआ तो ये लोग बोल रहे हैं हमें अपना अलग देश चाहिए। इसीलिए तो Turkey का प्रेसिडेंट रेसिप तैयब अर्दोगन इनकी बात सुन नहीं रहे हैं। रेसिप तैयब अर्दोगन को यह पता है कि अगर एक लिमिट से ज्यादा छूट दी तो ये लोग कहीं ना कहीं वोटिंग डाल के अपना अलग देश बनाने की बात करेंगे और कोई भी कंट्री लीडर ये नहीं चाहता। कोई भी कंट्री लीडर अपने मेजॉरिटी वोट बेस के हिसाब से काम करता है। तो अगर Arabic population, Turkic population Kurds को दबाना चाहती है तो लीडर भी बोलेगा कि हाँ भाई KURDS को दबाओ, क्योंकि उनकी अथॉरिटी तो उनसे है ना जो उनको वोट डाल रहे हैं या जो उनका सपोर्ट बेस है। कहीं ना कहीं Turkey एक डेमोक्रेटिक देश है, वोट तो जीतना ही पड़ेगा ना। तो ये सब बातें आपको यहाँ पे निकल के आ रही हैं। तो ये अक्सर अगर होता रहता है, कुछ इलाके KURDS के इलाके में कंट्रोल में आते रहते हैं, कुछ KURDS के कंट्रोल से बाहर निकलते जाते हैं। तो ये जो कुर्ड कम्युनिटी है ये फंसी गई है इन सारे देशों के बीच में। इसका बस एक ही सॉल्यूशन था कि जो ट्रीटी ऑफ सेवरिस में इनको प्रॉमिस किया गया था कि इनको इनका एक इलाका दिया जाएगा, अगर वो इलाका उस समय पे इनको दे दिया जाता तो इनकी प्रॉब्लम कहीं ना कहीं सॉल्व हो जाती। अब ये फंस गए हैं बीच में और लग नहीं रहा कि आगे आने वाले कई सालों तक इनकी प्रॉब्लम का कोई भी सॉल्यूशन है। Thank you for watching friends. ये पूरा का पूरा मैंने KURDS के बारे में आपको एक बेसिक जानकारी दी है। I hope आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा।